हम second class property plant equipment, और मैं साधारण शब्दों में बोलूं भैया ये कुछ नहीं है, सिर्फ है depriciation. तो depriciation की सेकंड क्लास, क्योंकि कॉलेज के अंदर बच्चों को यही बताया जाता है, सोचते हैं कुछ नया है, तो इसलिए मैंने नया वर्ड यूज कर लिया। फॉर्मेट वही है ग्यारहवीं क्लास वाला, लेकिन जब मैं ग्यारहवीं क्लास वाला बोलता हूँ ना तो दो तरीके के बच्चे हैं कि कुछ बच्चे सोचते हैं कि फिर भी कुछ तो डिफरेंस है कर लेते हैं, कुछ बच्चे सोचते हैं ग्यारहवीं क्लास वाला बोल ही रहे हैं तो छोड़ो हटाओ इसको, देख के क्या फायदा फिर। तो ये गलती नहीं करना। मैं सिर्फ ये इसलिए बोलता हूं कि ये इलेवन से रिलेटेड है या ये आसान है ताकि आपको पिछले कॉन्सेप्ट से याद रहे। लेकिन अगर ग्यारहवीं में होता और फर्स्ट ईयर में होता थोड़ा तो फर्क रहेगा ना, तो उस थोड़े फर्क के लिए आपको मुझे जीरो से कराना पड़ता है, क्योंकि बहुत सारे बच्चे ऑनलाइन में ऐसे भी होते हैं जो कि क्या पढ़ रहे होते हैं सर, जो कि साइंस स्ट्रीम के होते हैं, उन्हें एडमिशन नहीं मिल पाता कॉलेज के अंदर रेगुलर में, तो अल्टीमेटली वो कॉमर्स में आ जाते हैं। बहुत सारे आर्ट्स वाले स्टूडेंट के होते हैं जिन्हें इलेवंथ ट्वेल्थ में किसी रीजन से कॉमर्स मिल ही नहीं पाया था क्योंकि परसेंटेज क्राइटेरिया होता है, तो फिर बाद में कॉलेज में फ्री होते हैं वो कॉमर्स ले लेते हैं। तो उनको मैं बिल्कुल बेसिक से कराता हूँ, आपका भी बिल्कुल बेसिक से ही चल रहा है। तो जितना आपको आता है वेल एंड गुड, उसको सिर्फ आप रिमाइंड करिएगा, और जो नहीं आता उसको अच्छे से समझ के नोटिंग भी कर लीजिएगा। सर ये है हमारा depreciation अकाउंट। depriciation अकाउंट हालांकि मैंने गलत लिखा है यहाँ शब्द, सर depriciation कर रहे हैं लेकिन इसका अकाउंट का नाम होता है फिक्स एसेट्स। आप समझ के करिएगा क्या नाम है sir, fix assets, fix asset account. और फिक्स एसेट्स में भी टेंजिबल, सिर्फ टेंजिबल का मतलब मैंने बताया था जिस पे depriciation लगता है उसी का अकाउंट बनाएंगे ना। depriciation किस पे लगता है हमारा, depriciation लगता है फिक्स एसेट्स, और फिक्स एसेट्स भी कौन सा, टेंजिबल। टेंजिबल जिसकी लाइफ फाइनाइट हो, ऐसा नहीं कि आप लैंड पे भी depriciation लगा दोगे, ऐसा हमने देख लिया था। तो उसकी बात करते हैं। फिक्स एसेट्स में कौन कौन सा होता है, plant एंड मशीनरी हो सकता है, मोटर कार हो सकता है आपका, सिर्फ बिल्डिंग हो सकता है, लैंड एंड बिल्डिंग चलेगा। लैंड एंड बिल्डिंग के अंदर क्योंकि बिल्डिंग वाले पोर्शन पे तो depriciation लगता है, लेकिन लैंड वाले पोर्शन पे depriciation नहीं लगता। कई बार सवाल पूछा जाता है कि आप depriciation लैंड पे क्यों नहीं चार्ज करते, कमेंट, या फिर ऐसे लिख देंगे कि land is our depreciable assets comment और नॉट, इस तरीके से। क्या लैंड हमारा डेप्रिसिएबल एसेट्स है या नहीं है, कमेंट करिए। तो जवाब है सर नहीं है। तो कमेंट का मतलब सिर्फ नो या यस लिख देने से नहीं चलेगा, उसके पीछे लॉजिक और रीजन भी देना पड़ेगा कि according to AS ten depreciation will be charged on the fixed assets which life is finite और टेंजिबल भी, साथ के साथ ये सारी बातें आपको लिखनी होगी वहां। सर अगर फिक्स एसेट्स है, ये फिक्स एसेट्स से समझिएगा, ये फिक्स एसेट्स है सर, तो फिक्स एसेट्स तो हमने सुना है और हमने जाना भी है कि सर फिक्स एसेट्स के अंदर क्या, सर फिक्स एसेट्स के अंदर फिक्स एसेट्स हमारा डेबिट होता है, और डेबिट का मतलब अगर मैं इसके अंदर कोई चीज भी माइनस करूंगा तो दैट इज क्रेडिट हो जाएगा। मैं इसको सही से लिख देता हूं, काम की चीज है ये। आपने ग्यारहवीं क्लास में सीखा है, अब ग्यारहवीं में कुछ बच्चे ऐसे भी हो सकते हैं, तो मैं बता देता हूं कि फिक्स एसेट्स जो होता है ना सर, फिक्स एसेट्स हमारा होता है डेबिट, फिक्स एसेट्स होता है हमारा इसका बैलेंस डेबिट। सर अगर इसका बैलेंस डेबिट है तो सिंपल सा रूल, अकाउंट का रूल है ये। रूल क्या कहता है, जब कभी कोई डेबिट होता है तो अगर इस डेबिट वाले आइटम में, यानी डेबिट साइड वाले आइटम में अगर आपको डेबिट ही करना है, सॉरी अगर आपको प्लस करना है, अगर उसको प्लस करना है तो आपको डेबिट ही करना चाहिए। लेकिन अगर आपको उसमें से माइनस करना है तो आप झट से उस अकाउंट के अंदर क्रेडिट साइड में लिख दीजिए। तो इसका मतलब ये निकल गया, आपने जैसे ही एसेट्स के क्रेडिट साइड में कुछ लिखा तो मतलब आप बताओ चाहे ना बताओ, अकाउंट्स के रूल के हिसाब से ये तय हो जाता है कि माइनस कर दिया आपने। अब हमारे पास ये एसेट्स है तो सर इसके अंदर इस साइड क्या रहता है हमारा, डेबिट, और इस साइड क्या रहता है सर, क्रेडिट रहता है, ठीक है। अब अगर मैं बोलूं कि बढ़ाना है, एसेट्स को प्लस करना है, तो प्लस करने के लिए आपको किस साइड लिखना पड़ेगा, डेबिट साइड में लिखना पड़ेगा। मैंने बोला एसेट्स को घटा देना है, हमें घटाना है किसी रीजन की वजह से, तो क्या करना पड़ेगा, क्रेडिट। सर बढ़ाने का कोई लॉजिक है क्या, कुछ पॉइंट्स बता सकते हैं बढ़ाने? बिल्कुल, आप परचेज करिए बढ़ जाएगा, आप परचेज करिए बढ़ जाएगा। मैंने मैंने मशीनरी का अकाउंट बनाया, एक मशीनरी खरीदा, किधर लिखूंगा, फिर एक और खरीद लिया, फिर एक और खरीद लिया, डेबिट साइड होगा। एक तो ये लॉजिक है। घटाने का लॉजिक मैं बताऊं तो सर सेल कर दो, आप बेच दो, तो जैसे ही बेचोगे तो आपका एसेट्स घट जाएगा, तो किस साइड आने वाला है सर, क्रेडिट साइड आने वाला है। सेकंड और थर्ड, मैंने सेकंड लिख दिया है, इसको वन करना चाहिए, यानी सर फर्स्ट। सेकंड पार्ट क्या है सर, सेकंड पार्ट होता है सेल के अलावा और क्या होता है, depriciation. अगर किसी एसेट्स पे depriciation लगाओगे तो उसका वैल्यू ऑटोमेटिकली रिड्यूस हो जाएगा, ये हमने शुरू बचपन से यही सीखा है। तो अगर मैं बोलूं किसी एसेट्स पे depriciation लगाना है तो किस साइड लिखना होगा, क्रेडिट साइड लिखना होगा, डेबिट साइड नहीं। और क्या हो सकता है सर, और हो सकता है तीसरा रीजन, आपका लॉस हो जाए ना तो भी आपको क्रेडिट साइड ही लिखना है, और अगर आपको प्रॉफिट हो जाए ना तो आपको डेबिट साइड लिखना है। मशीनरी बेच दिया क्रेडिट साइड, लॉस हो गया क्रेडिट साइड, depriciation लग गया क्रेडिट साइड, एसेट्स खरीद लिया डेबिट साइड, प्रॉफिट हो गया डेबिट साइड, ठीक है। और अगर मैं कहूं कि मेरे एसेट्स के अंदर इंक्रीमेंट लग गया, इंक्रीमेंट का मतलब सर रीवैल्यूएशन कर दिया मैंने एसेट्स में, और मेरा पहले पांच लाख का मशीनरी था अब छह लाख का हो गया, तो बढ़ गया ना, किधर लिखोगे, डेबिट साइड। मैंने कहा कि मेरे पांच लाख का एसेट्स था, मैंने इसको रीवैल्यूएशन करके चार लाख रुपए कर दिया, तो एक लाख रुपए किधर आ जाएगा, क्रेडिट साइड। तो सबसे पहले फंडामेंटल आपका तो क्लियर हो गया कि भैया इधर से कुछ बातें होगी और इधर से कुछ बातें होगी, यहां तारीख होगा, यहां भी तारीख होगा, पर्टिकुलर डेट सेम चल रहा है, यहां एलएफ की कोई जगह नहीं है इसको अकाउंट के अंदर। चलिए सर मैं फॉर्मेट बना दूं। तो ये अकाउंट जो शुरू होता है ना, हमेशा depriciation कब चार्ज होता है सर, depriciation जो चार्ज होगा ना हमेशा चार्ज होगा एंड ऑफ द ईयर में, एंड ऑफ द ईयर.
सर साल के अंत में हमेशा depriciation चार्ज होता है, इसका ये तो पता ही था सर, लेकिन साल का अंत दो हो सकता है। क्या क्या हो सकता है? या तो हो सकता है आपका इकतीस तीन से या फिर इकतीस बारह से। सर हमें कैसे पता चलेगा कि ये इकतीस तीन वाला है या इकतीस बारह वाला है? तो क्वेश्चन में या तो गिवन होगा नंबर वन पार्ट, या तो आपको क्या होगा क्वेश्चंस के अंदर गिवन होगा, गिवन है तो समस्या खत्म, क्या सोचना फिर, या फिर आपको पता करने के लिए अगर मैंने ऐसे लिखा ना मशीनरी अकाउंट बनाओ बारह तेरह हाइफन तेरह चौदह हाइफन आपका चौदह पंद्रह हाइफन कुछ ऐसे, यानी डबलिंग में ईयर है बारह तेरह तेरह चौदह, तो इसका मतलब ये मार्च वाला है। अगर मैंने आपको कहा ना कि आप बनाओ 2012, 2013, 2014, तो सर ये दिसंबर वाला है। तो यानी अगर आपको बोल दिया तो वेल एंड गुड, नहीं बोला तो ऐसे आपको दिमाग लगा के पता करना होगा कि इसका ईयर एंडिंग कब हो रहा होगा। ठीक है, समझ में आया बात आपको? तो इस वाले केस के अंदर मैं लिख ही देता हूं सर, इस वाले केस में कब होगा सर? इस वाले केस में होगा हमारा मार्च में, और इस वाले केस में कब होगा? दिसंबर में। वैसे एग्जामिनर आपको हर बार देता है, नहीं देता तो ये कॉन्सेप्ट हम फॉलो करके चलते हैं। अब ये भी नहीं है, ये भी नहीं है, आपका जो इच्छा करे लगाओ, नीचे नोट डालो, आपको पूरे मार्क्स उसमें मिल जाएंगे। सर यानी सर ईयर एंड होता है, क्या मशीनरी के ऊपर एसेट्स के ऊपर depriciation हमेशा पूरे साल का लगेगा? जी हाँ, हमेशा पूरे साल का लगेगा, लेकिन कुछ एसेट्स ऐसे भी हो सकते हैं जो साल के बीच में खरीदोगे तो उसमें उसके अकॉर्डिंग लगाना पड़ेगा। एक शब्द इस्तेमाल होता है इसके अंदर सर, क्या एक शब्द इस्तेमाल होता है? पुट टू यूज। बड़ा नाम बेकार सा है ये पुट टू यूज, लेकिन सिंपल से शब्द में बोले तो भैया जिस दिन इस्तेमाल करना स्टार्ट करेंगे एसेट्स को उसी दिन से depriciation लगना चालू होगा। मैंने नया मोबाइल फोन खरीदा, मेरी कंपनी के लिए एसेट्स था, मैं एक जनवरी को लेके आया नए साल पे, मैंने पूरे जनवरी depriciation मैं यूज ही नहीं किया, पैकेट रखा पड़ा है, फरवरी मार्च अप्रैल, अप्रैल में मैंने खोला, फिर मैंने यूज करना चालू किया। तो पुट टू यूज कब हुआ, मैंने इस्तेमाल कब से किया? अप्रैल, तो अप्रैल से लेके हम depriciation उस पर चार्ज करना चालू करेंगे। उसका वर्ड होता है पुट टू यूज, यानी जिस दिन आपने एसेट्स को खरीदा और जिस दिन पुट टू यूज किया तो depriciation कब से चालू होता है? Put to use. Put to use का मतलब क्या है? जिस दिन हमने इस्तेमाल करना शुरू कर दिया, ठीक है। और इस्तेमाल करना शुरू करने से मतलब क्या होता है, आपने पैकिंग भी खोल लिया तो मान लिया जाता है कि आपने क्या करना स्टार्ट कर दिया, इस्तेमाल, क्योंकि पैकिंग खोल के आपने ऑन तो किया ही होगा, ठीक है ना, सिंपल सी बात है। तो उस दिन से इस्तेमाल चालू हो जाएगा। तो एक वर्ड ये आता पुट टू यूज। एक वर्ड इसके अंदर ये भी बोला जाता है हमारा बार बार कि सर जिस साल एसेट्स बेचा गया उस साल depriciation नहीं लगाना।
तो इसका मतलब जब मशीनरी बिक रहा होगा तो उस साल बिकेगा तो उसके ऊपर हमें depriciation नहीं लगाना है। मैं आगे आगे क्वेश्चन में भी बताऊंगा, लेकिन कुछ वर्ड्स मैं पहले ही आपको क्लियर कर देना चाहता हूं। कई बार बोला होता है कि जिस साल खरीदा है ना, चाहे कभी भी साल में आपने खरीदा है उस पर पूरे साल का डेप लगाओ। तो मान लेते हैं आपने छह महीने में के यूज कराया एसेट्स को, लेकिन आपको फिर भी कितने टाइम का depriciation लगाना होगा, पूरे साल का। यानी सवाल जो कहता है उसके हिसाब से चलना होगा आपको। तीसरा पॉइंट, कई बार बोलता है कि हमारा एक ट्रक था, एक्सीडेंट हो गया, एक्सीडेंट में इंश्योरेंस क्लेम वालों ने मुझे इतना पैसा दे दिया, तो हमारा ट्रक मान लिया जाएगा बिक गया है। एक लाख रुपए का ट्रक था, इंश्योरेंस क्लेम वालों ने अस्सी हजार रुपए दिए हैं, तो मैं मान लूंगा कि मेरा ट्रक जो था एक लाख का था और मुझे बदले में कितना मिल चुका है, अस्सी हजार। जो क्लेम मिलता है वो सेल माना जाएगा अस्सी हजार, और मेरा लॉस हो जाएगा बीस हजार। लॉस किधर जाएगा बताओ, क्रेडिट, और जो बिका है वो भी जाएगा क्रेडिट साइड में जाएगा इसका, और इसके ऊपर जो भी depriciation लगाना है वो भी होगा। कई बार जब एसेट्स को बेचेंगे ना तो बीच में मीडियोकर होता है, ब्रोकर होता है, जिसे हम कमीशन देते हैं। मेरा एक एसेट्स था पांच लाख रुपए का, दस परसेंट कमीशन यानी पचास हजार रुपए कमीशन ले लिया, तो हमारा जो सेल माना जाएगा ना, मैंने एसेट्स बेचा पांच लाख का, लेकिन पांच लाख का सेल नहीं माना जाएगा, चार लाख पचास हजार रुपए का सेल माना जाएगा। जो ये मैं बातें बोल रहा हूं, बाद में जो बच्चे वर्चुअल क्लासेस में हैं जो देख रहे हैं उसको लिख लीजिएगा, क्योंकि आने वाले क्वेश्चंस के अंदर आपको ये सारी बातें दिखने को मिलेगा क्वेश्चन के अंदर, मैं पहले ही बता दूं। तो अब जब हम कमीशन देंगे या ब्रोकरेज देंगे सेल में, तो उसे माइनस करके नेट वाला पार्ट हमें क्या करना है, यहाँ पे इस्तेमाल करना है। बड़ी सीधी सी बात है, कुछ एक वर्ड थे जो कि मैंने आपको क्लियर कर दिया। सर यहां पे मैं दिसंबर को फॉलो कर रहा हूं, जैसे एक एक दो हजार बीस सर एसेट्स खरीदा तो क्या लिखेंगे सर, टू बैंक, या फिर क्या लिख सकते हो, कैश। उधार खरीदा तो नेम, उधार खरीदा तो, अब कई बार ऐसा होगा पुरानी मशीन है, कौन सी मशीन है, ओल्ड। तो अगर ओल्ड वाला हुआ तो, अगर ओल्ड मशीन हुआ तो उसके लिए शब्द इस्तेमाल करेंगे बैलेंस बीडी, कब, ओल्ड वाले के लिए। ठीक है, ये सारे वर्ड देख लो। बैंक से खरीदा तो बैंक, चेक चेक से खरीदा तो भी बैंक, कैश में खरीदा तो कैश, उधार खरीदा तो जिससे खरीदा राम मोहन सीता गीता उसका नाम, और अगर आपका क्या गिवन है इसमें तो टू बैलेंस बीडी। क्लियर है यहां तक? ठीक है, कब लिखना है। अब इसके बाद मान लेते हैं कि मैंने एक मशीनरी और खरीद लिया, मैंने एक मशीनरी खरीद लिया और ठीक खरीदा मैंने कब, मान लेते हैं कि तीस छः को खरीद लिया, तीस छः को मैंने खरीद लिया मशीनरी, और मैंने एक बैंक से खरीदा, तो उसके लिए फिर से क्या वर्ड इस्तेमाल करूंगा, यानी सर जितनी बार खरीदते जाओ और टू बैंक टू बैंक लिखते जाओ। अब हमारे पास पहले साल को अगर मैं क्लोज करूं तो फर्स्ट ईयर हमारा ये है, है ना, फर्स्ट ईयर ये है। फर्स्ट ईयर के बाद depriciation लगना तय है। कब लगेगा depriciation, इकतीस बारह और इकतीस बारह, तेरह कहां से आ गया, इकतीस बारह। बाय लिखेंगे बाय depreciation नंबर वन पे और सेम बाय depreciation नंबर, क्योंकि हमारे पास दो एसेट्स हैं, एक एसेट्स नंबर वन, एक assets number two. Depreciation number one और टू, वन के ऊपर depriciation लग जाएगा, यहाँ पे लिख देंगे, टू के ऊपर depriciation लग जाएगा, यहाँ पे लिखेंगे, फिर इनको टोटल कर लेंगे। एक हाइपोथेटिकल हम क्या करते हैं, एक एग्जांपल ले लेते हैं कि सर दस रुपए और पंद्रह रुपए, टोटल कितने हो गए सर? पच्चीस रुपए। एक ऐसा एग्जाम्पल ले लेते हैं जिससे क्लियर हो, या फिर थोड़ा अमाउंट बढ़ा दे, नहीं ठीक है चलो चलने दो। तो यहाँ यही टोटल पहुँच जाएगा सर पच्चीस रुपए, यानी सर जो ये टोटल है इसी टोटल को इधर शिफ्ट कर देंगे पच्चीस रुपए। और depriciation वन और टू मान लेते हैं ये depriciation दो रुपए का, ये तीन रुपए का, तो कितने कट गए पांच रुपए का। जो बाकी बचता है ना उसको क्या लिखेंगे बाय साइड में, by balance, balance CD. Sir balance CD में कितना होगा सर? बीस रुपए होगा। बैलेंस सीडी में कितना होगा? बीस रुपए। कब? इकतीस बारह। समझ में आ रही है बात? पहला साल क्या हो गया हमारा कंप्लीट। पहले साल में क्या था हमारा depriciation भी आ गया। अब इसी बैलेंस सीडी को हम यहां लेके आएंगे एक एक इक्कीस, और इसको क्या लिखने वाले हैं टू बैलेंस। सर सवाल ना आपका एक नहीं आ सकता, सवाल जो होगा एक सॉरी एक साल का नहीं आ सकता, सवाल आपका दो या तीन साल के बीच का आएगा। तो मेरा एक साल कंप्लीट हो गया, अब दूसरे साल में एंटर कर चुके हैं और ये बीस रुपए एज it is यहाँ आ जाएगा हमारा। ये तो मैं क्रॉस लगा रहा हूँ फॉर्मेट के लिए। मान लेते हैं कि एक और मशीनरी हमने खरीद लिया। अब आप ध्यान रखिएगा ये वाला जो डेप लगा है ना ये छह महीने का लगा है, ये वाला डेप पूरे साल का होगा, ये वाला डेप पूरे साल का होगा। अभी मैं जब प्रैक्टिकल क्वेश्चन लूंगा तो क्लियर हो जाएगा। फिर से मान लेते हैं मैंने एक और मशीनरी खरीद लिया, कब खरीद लिया सर? तीस छह को। तो उसके लिए क्या शब्द इस्तेमाल करूं? टू बैंक। सिंपल सी बात है और कुछ इस्तेमाल नहीं करना है। मान लेते हैं कि मैंने खरीदा दस रुपए का। इसके बाद देखा जाए तो depriciation, depriciation लगाने की बारी आ गई तो depriciation कितने पे लगने वाला है हमारा? अब एक पे भी लगेगा और दो पे भी लगेगा और तीन पे भी लगेगा, यानी depriciation हमारे कितने पे लग गए? तीन पे। और कब लगने वाला है, डेट क्या होगा? इकतीस। यानी सर एक बात तो तय हो गया, मशीनरी कभी भी खरीदो उससे मतलब नहीं है, depriciation साल के एंड में ही लगाया जाएगा चाहे कुछ भी हो जाए। यहां तक बात क्लियर हो गई आपको? मान लेते हैं यहाँ पे depriciation है एक रुपए, एक रुपए और तीन रुपए। मैं एक अपना ही यहाँ पे एग्जांपल ले रहा हूं, ऐसा नहीं बोले सर कैसे लगा रहे हो, कहीं ज्यादा कहीं कम, वो चीजें दिमाग मत लगाना यहाँ पे। मैं अपना एक ऐसा ही एग्जाम्पल ले लेते हैं। तो टोटल हो जाता है हमारा ये तीस रुपए, और इस तीस रुपए को उठा के कहाँ कर देंगे सर? इस साइड कर देंगे तीस रुपए। और इस तीस रुपए में से क्या करेंगे, तीन और, और एक तीन और दो पांच, पांच माइनस करेंगे तो कितने बच गए? पच्चीस। और इस पच्चीस रुपए को क्या नाम देंगे? By balance CD.
By balance CD. CD हमेशा साल के एंड का डेट आएगा, साल के एंड का। अब वो मार्च भी हो सकता है और दिसंबर भी, वो मैंने बता दिया, वो कैसे पहचानेंगे वो भी बात कर ली। अब बात करते हैं सर एक एक तेईस नहीं बाईस, to balance, to balance BD कितने हो गए सर? पच्चीस रुपए, ठीक है ना। अब इस साल मैंने क्या करा, एक मशीनरी बेच दिया। जितने बच्चे लाइव में बताइएगा, इस साल मैंने एक मशीनरी बेच दिया सर, इस साल एक मशीनरी बेच दिया, किधर दिखाएंगे हम? अब लाइव में जो बच्चे हैं वो भी बताएं फटाफट। मशीनरी बेचा है मैंने, मैंने समझाया नहीं है कि किधर लिखना है, बट अगर स्टार्टिंग से लॉजिक क्लियर है ना आपको तो आपको पता चल जाएगा। मशीनरी बेचा है, डेबिट में लिखें या क्रेडिट में, बताइए फटाफट। जितने बच्चे ऑफलाइन में सबको क्लियर है कहाँ आएगा? चलिए लाइव वाले बच्चे बता दो फटाफट। क्रेडिट साइड, क्रेडिट साइड, बिल्कुल सही, यानी आपको कॉन्सेप्ट क्लियर है कि क्रेडिट साइड लिखेंगे तो बाय साइड में लिखेंगे, लेकिन जब खरीद रहे थे तो बैंक होगा, और जब बेचेंगे ना तब भी हम बैंक ही लिखेंगे, और ब्रैकेट में लिख देंगे सेल, ठीक है ना, ब्रैकेट में सेल लिख देंगे। क्या ब्रैकेट में सेल लिखना मैंडेटरी आपकी इच्छा है, लिखना चाहे लिखिए, नहीं लिखना चाहे कोई जरूरत नहीं है। कब बेचा है वो तारीख आएगा, मान लेते हैं मैंने तीस छह को बेचा है, ठीक है, तीस छह को बेचा है तो तीस छह का तारीख आ गया। अब जो मशीन बिका है उसका भी depriciation लगाओ, क्योंकि आपने छह महीने तो यूज किए ना, तो उसका depriciation बाय साइड में, उसका depriciation कौन सा बेचा है ये भी सवाल में मेंशन होगा। मैंने पहले वाले को बेचा है तो मैंने पहले वाले को बेच दिया, कितने का बेच दिया सर? पांच रुपए का, और उसके ऊपर depriciation जो लग गया वो कितने का लग गया? एक रुपए का एग्जाम्पल। सर ये भी कब होगा? तीस छह, यानी सर depriciation तो आपने बोला साल के एंड में लगेगा, लेकिन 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 यहां पे एक चीज है कि अगर हमारा एसेट साल के बीच में बिकता है तो उस पर depriciation साल के बीच का ही लगेगा। बड़ी सीधी सी बात है आपका ये, ठीक है। और सर बाकी के तो बच गए ती, दो मशीनरी आपके M one, M, M two, M three, इसके ऊपर depriciation लगेगा, लेकिन लगेगा कब बताओ, डेट बताओ, साल के एंड में लगेगा कब? इकतीस बारह, और यहां पे भी इकतीस बारह बाय depriciation, बाय depriciation मान लेते हैं कि यहाँ पे दो रुपए लग गया और यहाँ पे भी दो रुपए लग गया depriciation, depriciation. सर फिर से हम इसको अगेन टोटल कर लेंगे, टोटल कितना आ गया सर ये पच्चीस रुपए, और ये भी टोटल कितना आ गया पच्चीस माइनस कर देंगे तो दस रुपए, तो कितने बचे पंद्रह रुपए बैलेंस बच गया, तो इसे बोलेंगे बाय बैलेंस, बैलेंस सीडी पंद्रह रुपए। अब मैंने बोला तीन सालों का बनाना है, तो सर एक साल, दो साल, तीन सालों का बना दिया, लेकिन लास्ट में एक काम आपको करना है, टू बैलेंस बीडी करके छोड़ना है आपको, और पच्चीस रुपए करके बस छोड़ देना है इसको, ऐसा नहीं भी छोड़ते तो कोई बुरा नहीं, हाँ पंद्रह रुपए बस आपको ऐसे लिख के छोड़ देना है, जरूरी नहीं है मैंडेटरी, तो पंद्रह रुपए।
क्लियर है? चलिए कुछ बच्चों को शायद नीचे का पॉइंट ना दिखे तो मैं इसको ऊपर कर देता हूं। ये पर्टिकुलर एक फॉर्मेट है, चाहे क्वेश्चन एसएलएम का हो, चाहे क्वेश्चन डब्ल्यूडीवी का हो, चाहे क्वेश्चन कितना भी एडवांस हो, आपका अगर depriciation का ये वाला मेथड रहेगा जिसके अंदर हम अकाउंट में से माइनस करते हैं तो यही अकाउंट बनने वाला है, इससे ऊपर कोई अकाउंट नहीं है। सवाल के अंदर सबसे बड़ी प्रॉब्लम क्या होती है, आप कैलकुलेशन और डेट के अंदर थोड़ा सा ध्यान नहीं देते, जिसकी वजह से क्रिएट होता है हमारा कंफ्यूजन, और जैसे कंफ्यूजन क्रिएट हुआ सवाल हो जाता है गलत। या तो हम सवाल ठीक से नहीं पढ़ते किस पे डेप लगाना है नहीं लगाना, या फिर हमने क्या करा डेट को गलत मेजर कर दिया, पांच महीने की जगह पे तीन महीने का depriciation चार्ज कर दिया, या फिर माइनस प्लस में। बाकी समझने में किसी बच्चों को मैंने देखा है कि दिक्कत नहीं आती, समझ में आ रहा होता है। भागने का रीजन यही है कि इसमें कैलकुलेशन का पार्ट क्या बन जाता है ज्यादा ग्यारहवीं क्लास में। लेकिन मैं मानता हूं आप सभी के पास कैलकुलेटर है, तो कितना भी बड़ा कैलकुलेशन आ जाए वो तो फिंगर के ऊपर आपका कैलकुलेट हो जाएगा, सिंपल सी बात है, कोई पेज खराब थोड़ी ना करना है। तो फटाफट से ये देखिए, इसमें किसी को डाउट है फॉर्मेट में, तो किसी को डाउट? क्लियर? ये था हमारा फॉर्मेट, जल्दी जल्दी नोट कर लीजिए।